नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल पर। तो आज का जो वीडियो है वो उन लोगों के लिए है जो सिविल इंजीनियर है या फिर टेक्नीशियन है, जो स्ट्रेसिंग का काम देखना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं। उसका जो पंप होता है, उसका जो पावर पैक होता है, उसको किस तरह से ऑपरेट किया जाता है। तो हम आपको सिखाएंगे किस तरह से पंप को चलाना है, किस तरह से ऑपरेट करना है, केबल को किस तरह से खींचना है, किस तरह से जैक ऑपरेट होगा, जिस किस तरह से पंप होगा और किस तरह से पंप का जो है हाउस पाइप का कनेक्शन है वो किस तरह से करना है। पूरी डिटेल्स मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूं। तो वीडियो में बने रहें और जो लोग चैनल पर नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी प्रेस करके रखिए। ऐसे ही जो है इन्फॉर्मेशन वाला वीडियो हमारे चैनल पर आप लोगों को मिलता रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
और यहाँ पर ये देख लो, यही पावर पैक है, ये पंप है और इसका ये स्टार्टर है, थ्री फेस का मोटर है और इसका पावर जो है थ्री फेस का यहाँ पर देखो कनेक्ट है। और इसमें देख लो दो घड़ी लगा हुआ है। ये प्रेशर गेज है, इसको गेज बोलते हैं, ये प्रेशर गेज है। तो ये स्ट्रेसिंग वाला गेज है और ये लॉक ऑफ वाला गेज है। तो लॉक ऑफ वाला पहले भी पंप पंप को चालू करने से पहले पंप को चालू करने से पहले यहाँ पर देखो एक सेट वा सेटअप वाल है, इसको जो बोलते हैं, ये पंप के साइड में रहता है हमेशा, ये सेटअप वाल है। सबसे पहले पंप के पास आने के बाद पहले इसके अंदर पावर देना है। पावर देने के बाद जो है सो थोड़ा सा टेस्ट करना है। ये ऑन करेंगे तो इसका रोटेशन देखना पड़ेगा। ये रोटेशन जो है इस तरफ घूमना चाहिए, मतलब इस तरफ घूमना चाहिए, दाहिना साइड। इसका रोटेशन अगर सही है, उसके बाद सेकेंड स्टेप आता है, यहाँ पर सेटअप वाल है। सेटअप वाल को जो है सो टाइट कर देना है। ये अगर लूज़ रहेगा तो सबसे पहले स्ट्रेसिंग करने से पहले इसको टाइट कर देना है, ये सब टाइट कर देना है। उसके बाद इसका मैं बता देता हूँ हाउस पाइप का कनेक्शन किस तरह से किया जाता है। जो जैक में हाउस पाइप लगा हुआ है उसका मैं बता रहा हूँ। यहाँ पर टोटल पाइप जो है चार पाइप है, एक नीचे है ये वाला पाइप, एक ये है, एक ये है, एक ये है, चार पाइप हो गए टोटल। तो याद रखना तीन पाइप है यहाँ पर देख लो, ऊपर में एक पाइप इसके नीचे है। तो ये साइड से जो मोटर है, देखो मोटर उधर में है और इधर में, तो ये वाला हो गया रिटर्न वाला पाइप। ये पाइप जो हम हाथ में लेके रखे हैं ये रिटर्न, इसको बोलते हैं रिटर्न वाला पाइप। ये रिटर्न वाला पाइप कहाँ लगेगा जैक में? सबसे पीछे जो जैक के किनारे में लगा हुआ है उसको रिटर्न वाला पाइप बोलेंगे, जो लगा हुआ है।
मतलब ये रिटर्न वाला हो गया क्लियर। उसके बाद उसके नीचे वाला, ये वाला क्लियर हो गया। उसके बाद नीचे वाला स्ट्रेस वाला, इसको बोलते हैं स्ट्रेसिंग वाला पाइप, जो हाउस पाइप है। स्ट्रेसिंग वाला हाउस पाइप कहाँ लगेगा? पीछे से दो नंबर पे, यहाँ पर देख लो, पीछे वाला क्लियर हो गया था रिटर्न वाला। उसके बाद आगे में जो देख लो पीछे से दूसरा नंबर यही वाला है, तो उसको बोलेंगे स्ट्रेस वाला पाइप। कहीं कहीं पे जैक में भी लिखा रहता है, थोड़ा थोड़ा दिख रहा होगा। इसमें स्ट्रेस वाला हो गया। बच गए दो पाइप। जो दो पाइप है ये दोनों क्लियर हो गया, ये साइड वाला दोनों क्लियर हो गया, बच गया ये वाला। तो ये वाला जो पाइप है, जो आ, ये वाला पाइप है जो सबसे लास्ट में है, यहाँ पर ही एक ट्रिक है। ये लास्ट वाला पाइप जो है वो जैक के पीछे से तीन नंबर में लगेगा। जो आगे में बैंड दिख रहा है वो नहीं, उसके पीछे वाला, उसके पीछे में लगना है। और जो बीच में है, ये वाला जो बीच में है, तीन पाइप क्लियर हो गया। ये वाला जो पाइप बच गया है ये सबसे आगे लगेगा जिसमें बैंड लगा हुआ है। यहाँ पर बैंड लगा हुआ है। ये हो गया कनेक्शन, हाउस पाइप कनेक्शन। उसके बाद आते हैं पंप चालू करने से पहले सब कुछ हमारा हाउस पाइप कनेक्शन ठीक है, सब कुछ ओके है। उसके बाद ये सेटअप वाल को टाइट कर देना है, स्टार्टर ऑन कर देना है, मतलब मशीन को चालू कर देना है। उसके बाद ये लीवर है, ये जो लीवर है हर पंप में लिखा रहेगा स्ट्रेस और रिटर्न। यहाँ पर जो है स्ट्रेस लिखा हुआ है, एस मतलब तीर इधर लगा हुआ है, तो इसको इधर खींचेंगे तो ये स्ट्रेस होगा। मतलब कि अगर इसको इधर खींचेंगे तो ये जो प्रेशर गेज है ये इधर भी हो गया स्ट्रेस वाला गेज, ये लॉक ऑफ वाला गेज है, उसके बारे में बताएंगे, पहले इसको समझ लो। पहले जो है स्ट्रेस वाला लीवर को इधर खींच के रखेंगे, तो इधर खींच के जो रखेंगे तो ये गेज जो है ऊपर उठेगा। मान लिया हमको पचास पर जाना है, इसमें देखो किधर गया, हाँ ये ज़ीरो है अभी, ज़ीरो के बाद ये पचास है, फिर ये सौ है, सौ के बाद डेढ़ सौ है, फिर दो सौ है, ढाई सौ है, तीन सौ है, साढ़े तीन सौ है। जहाँ तक भी जाना रहेगा वहाँ तक जाना है, इंजीनियर बताएगा कितना कितना तक जाना है प्रेशर। तो इस लीवर को अगर स्ट्रेस लिखा हुआ है, कोई कोई पंप में इधर भी स्ट्रेस लिखा रहता है, तो स्ट्रेस इधर भी कर इधर भी होता है, वो इसके इसके ऊपर डिपेंड करता है। इसका जो इसको बोलते हैं बॉल वाल्व बोलते हैं शायद, वाल्व बोलते हैं, वाल्व, लीवर वाल्व बोल सकते हैं इसको। तो ये वाल्व है, तो इसका जो लीवर है इसमें स्ट्रेस इधर साइड से है, तो इसको इधर खींचेंगे तो ये प्रेशर गेज उठेगा, और गेज उठेगा तो पचास पर हमको जाके रोकना है। पचास पे जा कर के रोक दिए, उसके बाद जैक में से वो रैम निकलेगा, स्टील के जैसा रहता है, चमकता है, वो रैम निकलता है। उस जैक में रैम में से रीडिंग लिया जाता है, उसमें रीडिंग ले लिए।
उसके बाद फिर जो है रोक दिए, मतलब कि अगर स्ट्रेस करने के बाद इसको जैसे ही छोड़ देंगे ये न्यूट्रल हो जाएगा। देखो छोड़ दे रहे हैं, बिल्कुल न्यूट्रल हो जा रहा है ऑटोमेटिक। इसको खींच के रखना है तो ये स्ट्रेस होगा और प्रेशर गेज भी बढ़ेगा। मान लिया अब हमको सौ जाना है तो फिर से इसको खींचना है, स्ट्रेस करना है, तो स्ट्रेस करेंगे तो जैक का रैम भी उधर निकलेगा और इधर में गे, प्रेशर गेज भी जाएगा। तो सौ पर जैसे जाएगा तो हम इसको छोड़ देंगे, ऐसे सौ पर जैसे ही जाएगा पूरा कांटा, और बैलेंस बना करके लेके चलना है, बिल्कुल आराम आराम से हाथ से पकड़ के रखना है। जैसे ही सौ पे गया थोड़ा सा छोड़ दिए तो ये सौ का हो गया। मान लिया हमको चार सौ तक जाना है तो चार सौ तक इसी तरह से पचास, पचास जाएंगे, फिर सौ जाएंगे, फिर डेढ़ सौ जाएंगे, और हर डेढ़ पचास पचास पर जो है रीडिंग लेना है, जैक के पीछे रैम निकल निकलता है। उसके बाद आता है, मान लिया हम चार सौ चले गए, चार सौ जाने के बाद इसको हमको प्रेशर जो है लॉक करना होता है। तो लॉक जो है इंजीनियर बता देगा आपको कि कितना जो है प्रेशर में लॉक करना है। एक्चुअली जितना भी लोड रहता है उसका सेवेंटी फाइव परसेंट ही इसको लॉक किया जाता है। तो लॉकिंग वाला जो प्रेशर है वो यहाँ पर एक लीवर और है, ये स्ट्रेस का हो गया क्लियर, ये हो गया लॉक वाला। तो लॉक को जो है अगर इधर खींचेंगे, मतलब लॉक में कोई भी पंप, कोई भी पंप यूज़ करना है वो पीछे के साइड ही खिंचाएगा। पीछे के साइड अगर खींचेंगे इसको, इसको भी छोड़ देंगे तो न्यूट्रल हो जाएगा, ठीक है। तो इसको खींचेंगे तो ये जो है प्रेशर गेज है, इसका बाजू वाला गेज है वो जाएगा। मान लीजिए दो सौ पे हमको लॉक करना है तो इसको ये बहुत फास्टली जाता है, तो इसके लिए इसलिए आराम आराम से इसको खींचना है और ये जो है दो सौ पर ले जा करके फिर वापस छोड़ देना है, फिर खींचना है, फिर वापस छोड़ देना है, फिर खींचना है। दो इस, इस कम से कम तीन से चार मरतबा जो है इसको लॉक कर देना है। लॉक होने के बाद ये जो चार सौ पर हमारा अभी कांटा है वो अभी रिलीज़ नहीं हुआ है। इसको रिलीज़ करने के लिए जब लॉक हो जाएगा तीन से चार बार, उसके बाद यहाँ पर जो है ये सेटअप वाल है, सेटअप वाल को जो है सो बिल्कुल कोई भी पत्थर वगैरह से या नट बोल्ट से धीरे धीरे स्लोली रिलीज़ करना है। मतलब धीरे धीरे करेंगे तो इस जैसे जैसे इसको खोलेंगे ना तो इसका जो प्रेशर गेज है वो भी धीरे धीरे नीचे आएगा। एक ही बार फास्ट नहीं कर देना है, फास्ट करेंगे तो दिक्कत आ जाएगी, बहुत सारा प्रॉब्लम हो जाएगा, केबल स्लिप कर जाएगा, मास्टर वजह फंस जाएगा, बहुत सारा प्रॉब्लम का फेस करना पड़ेगा। तो इसके लिए जो है यहाँ पर जो सेटअप वाल है उसको धीरे धीरे इसको हाथ से, मतलब एक हाथ यहाँ नीचे लगा के रखना है इस तरह से, और दूसरा हाथ जो है ऊपर में हल्का हल्का ठोकना है। तो एक हाथ से सपोर्ट रहेगा, एक हाथ से ऊपर से हल्का हल्का ठोकना है, ताकि वो जो गेज है वो धीरे धीरे बिल्कुल स्लोली स्लोली जो है वो नीचे आए, धीरे धीरे, एक ही बार नहीं खोलना है। ये रिलीज़ कर दिए, रिलीज़ करने के बाद ये जब जीरो तक आ जाएगा ये कांटा, जब धीरे धीरे करके जब जीरो तक आ जाएगा स्लोली को स्लोली करके, उसके बाद जो है सो इसको पूरा खोल देना है। सेटअप वाल को पूरा लूज़ कर दिए। पूरा लूज़ करने के बाद जो जैक का रैम बाहर निकला हुआ था उसको भी अंदर लेना है। तो उसके लिए जो है यहाँ पर इसी लीवर में स्ट्रेस वाला में इधर में लिखा हुआ है आर, तो रिटर्न रिटर्न करना है हमको। तो इसको इधर दबाएंगे तो रैम जो है जैक का वो अंदर के साइड आएगा, वो मतलब जो पहले पोजीशन में था वहाँ पर आ जाएगा। तो इसको दबा के रखना है जब तक रैम अंदर ना चला जाए। वहाँ पर एक लेबर रहेगा, उसको बोल सकते हैं कि भैया रैम जाएगा अंदर तो बता देना हमको। तो जैसे ही रैम जाएगा अंदर वो हो जाएगा। बस इतना ही काम है। उसके बाद फिर दूसरा केबल में जैक को लगा देना है और इसी तरह से फिर से फिर से अगर स्टार्ट करना है तो फिर से जो है हमको हाउस पाइप का कनेक्शन कर लेना है, चेक कर लेना है अच्छे से, क्योंकि हाउस पाइप का कनेक्शन अगर गलत रहेगा तो काम नहीं करेगा मशीन। फिर से जो है हमको सेटअप वाल को टाइट कर देना है। टाइट करने के बाद फिर से जो है हमको स्ट्रेस करना है, मान लीजिए लोड देना है जैक लगाने के बाद। अब इसको जैसे ही खींचेंगे तो ये प्रेशर में जाएगा। बस यही फंडा है इसका स्ट्रेसिंग का और ये पंप ऑपरेट करने का। तो आज समझ में आ गया होगा मेरे हिसाब से। यही चीज़ है और कोई इसमें ख़ास नहीं है, बस इतना ही। हर साइड पे हर जगह पे यूज़ करना है।